सरकारी विभागों द्वारे अपनी विजली के बिल का भुकतान ना करने के कारण विजली विभाग की हाथ खड़े हो गए हैं अगर बात की जाए घरेलू कनेक्शनों की तो विभाग दूसरे महीने ही कारवाही करने पहुंच जाता है मगर हमिरपूर में सरकारी कारल्यों ने भी कई महीनों से बिल का भुकतान नहीं किया है जिसने तहसील कारल्ये का बिल 70,370 रुटे है और तो इसके अलावा कई अनिव विभाग विभाग भी शामिल हैं विभाग ने अब निजी डिफाल्टरों की सूची बना कर विजली कनेक्शन काटने का मन बना लिया है और इसके लिए एक टीम का गठन भी किया गया है वहीं एस्टियो हमिरपूर राकेश शर्मा ने बताया कि हमिरपूर में स्थानी लोगफ सरकारी कारेले बिजली विभाग के क्रोडो रुपे पर कुंडली मार कर बैठे हैं उन्होंने कहा कि बिजली का बिल्स में पर अदा न करने वालों के अब विभाग द्वारा बिजली के कनेक्शन काटे जा रहे हैं हम डिपालिटर बोटिल्गा देते हैं तो इन में से जो इस महीने की जो है आफ्स्टरेंडिंग जो उनके लेना है हम ने आड़ी निकाल दी हैं के काटने के हमारे बंदे जो टीम अमने काटिट की है वो घर गर जा के चेक कर रही है कि इननोंने बैसे नहीं जमा करवाया है है तो उनके करेक्शन काट रहे हैं कंजूमर इस वार डमेस्टिक जो हैं वो पांसो पांट हैं उनसे हमने पांच लाख चिरानुह जार तिन्सो परचीस अरपेज जो यह वेदा है और कमर्शल जो हैं दो स्तानुह हैं उनसे हमने इस ता यह की फिगर है 17,017,0900 लिट में ह अब उसके आइपेच विवाद का काफी प्यासा होता है तो भी अब दे रहे हैं और इस महीने जो उनको बिल हमने सर पिये हैं तो उसके अमाउंट है वो है इनकी आइपेच का पुछुन पांच लाग सुन्जा जाद शेसो तरेसेट रुखे है बाकी ये तसीलदार आफिस के अब दे रहे हैं गौंब्ड की जो लगे हुए तो उसमें से से सत्तर हजार चिल्सो सत्तर प्याजु है तसीलदार आपिस से लेगा है तर रहे हैं कि साथ दिन के अंदर-अंदर जो हो हमारा पैसा जमा करवादें जीजीगाविल तो खासकर तो तसीलदार आपिस ही है में गौर्ट तलब है कि हमीरपु विजली विभाग क्रोड़ों रुपे के कर्स्त में चल रहा है और लोगों द्वारा समय पर बिजली का बिलना देने से विभाग को लाकों का नुक्सान हो रहा है